ओएम जी यहां शादी में होता है अनोखा रिवाज बाराती दुलहन को करते हैं केज शादी एक बंधन है दो दिलों का मिलन है तो वहीं दो परिवारों की मिलन भी शादी है हर इंसान अपने शादी के सपने देखता है और सालों से इन्हें संजोकर रखता है अगर बात शादी की करें तो अलग-अलग धर्मों में रीती रिवाजों और परमपराये निभाई जाती हैं शादी में लोग दूलहाद दूलहन को गिफ्ट भी देते हैं महमान उन्हें धीर सारी बधाईयां भी देते हैं मगर कभी आपने सुना है कि दूलहन को गिफ्ट या ग्रीटिंग के बजा आया किस करें अगर नहीं सुना तो आज सुन लीजिए क्यों कि अब ऐसा होने लगा है हम आपको उस ये जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर दूलहाद दूलहन को कोई गिफ्ट नहीं बल्कि यहां एक दूसरे को अलग कर किस किया जाता है दरस स्वीडन में शादी के बाद दूलहाद दूलहन को अलग कर दिया जाता है और फिर जो मिहमान सिंगल यानी जिनकी शादी नहीं होती वे दुलहन को किस करते हैं यही नहीं दूलहे के साथ भी एह प्रक्विया अपनाई जाती है स्वीडन में दूलहा और दुलहन को किस करने की परमपरा है पम्रुप्रा के अनसार दूलहा और दूलहन को अलग-अलग जगह लिया जाता है मेहमान आते हैं और फिर उन्हें किसकर शादी की बधाई और शुब कामनाय देते हैं यहां दूलहा दूलहन इस दोरान बिलकुल भी अटपटा महसूस नहीं करते हैं यहां परंपरा यहां सालों से चली आ रही है